Hello Friends Welcome to my YouTube channel Healthy Life दोस्तों किया आप जानते हैं नारी की पत्तियों से जुड़े सहत से होने वाले फायदे नारी की पत्तिय की हरे पत्तेदार सब्जियों की ही तरह सहत के लिए बहत फायदे मंद होती हैं नारी की पत्तिय मुखे रूप से पानी में उगाये जाती हैं इसलिए इन्हे वाडरेश मिच भी कहा जाता है अगर बात करें इसमें मौझूद बिटामिन्स की बारे में तो इसमें प्रचूर मात्रा में पानी, आईरान, बिटामिन C, बिटामिन A और अन्य पोसक्त तो मौझूद होते हैं इसकी पत्यों को पका कर साग के रूप में या स वीडियो को इनितक जरूर देखिए, तो सबसे पहला फायदा है एनिमिया के इलाज में आयरन से भरपूर होने के कारण एनिमिया से प्यूनित लोगों के साथ सत गर्वती महिलाओं के लिए भी नारी के पत्ते बेहत फायदे मंद होते हैं, दो नंबर फायदा है कोलेस्ट यह पांचर में सहायक होती है, इन पत्तियों के सेवन से स्वभाविक रूप से विभीन पांचर विकारों सिराहत मिलती है, अपच और कब जिसे प्यूनित लोगों के लिए इसके गुण फायदे मंद होते हैं, चार नंबर फायदा है लिवर की समस्या से चुटकारा पाने में, पीलिया और लिवर की समस्याओं के उपचार के लिए आयरवेडिक चकित्सा में नारी की सद्जे कॉप्यों किया गया है, इन पत्तियों में एंटी आक्सिडेनेट गुण भी भरपूर मात्राय मौजुद होते हैं, जो पीलिया जैसे विमारियों से निज्जात दिला दोस्तों सोधों से पता चला है कि नारी की पत्तियों के सेवन से मद्धु में प्रेरित एंटी आक्सिडेटिव तनाव के खिला प्रति रोधक चमता विकसित करने में मदद मिलती है, जिससे की डाइबटीज की समस्या खतम हो जाती है, छे नमबर फायदा है प्रतिरक्षा को बढ़ाने के लिए, बोसक तत्यों का भंडार होने के कारण यह पत्तेदार हरी सब्जी विटामिन सी की खुराक की तूला में शरीर की प्रतिरक्षा को बढ़ाने का एक सबसे अच्छा और प्रकृतिक तरीका है, इस हरी पत्तेदार सब्जी का नियमित रूप सेवन सरी प्रतिर्योदक्षा को बढ़ाता है, और यह हड्यों के स्वस्त विखास को भी पढ़ावा देता है, इसके अलावा यह हिर्दय लोग में और आखों के बिमारियों को भी दूर करने में बहत फायदेमंद होता है, तो दोस्तों यह थे नारी की पौदे से जुड़ों ही महत पूर्जानकारिया, थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो, आपको यह वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में जरूर बताएगा